हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ किचन के ऐसे टिप्स जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी और मतलब डेली का उसका यूज़ होता है। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। आपको पता है कि मतलब चावल या दाल जो भी होता है उनमें कितने ज़्यादा कीड़े वगैरह हो जाते हैं, इल्लियाँ हो जाती हैं। तो उसके लिए ही हम आपके साथ बहुत ही ईजी और बहुत ही अच्छा टिप बताने वाले हैं। तो आप इसमें क्या कर सकते हो, जो हमारे पास टैबलेट वगैरह होती है ना, तो हमें ये वाली टैबलेट नहीं लेना है जो हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं। आपको लेना है ये वाली टैबलेट जो वाइट वाली आती हैं या कलर वाली भी चलेंगी, बट वो जो कैप्सूल टाइप की थी वो उनको नहीं लेना है। ऐसी टैबलेट्स आपको यूज करना है। तो ऐसी टैबलेट लोगे आप तो वो ज़्यादा अच्छी रहती हैं, मतलब असर जल्दी करती हैं। तो जो टिप्स हम आपको बताने वाले हैं ना, बहुत ही मतलब हर घर की ये प्रॉब्लम रहती है। तो जो ये हमारा चावल है, तो ये हमारा घर का चावल है। जो मार्केट से चावल लेते हैं वो बहुत ही साफ़ सुथरा होता है, बट कुछ दिनों में उनमें खूब कीड़े वगैरह आ जाते हैं, इल्लियाँ आ जाती हैं। तो उसके लिए मैं आपको बहुत ही सरल तरीका बताने वाली हूँ। तो ये इधर मैं चावल ली हूँ ना, अब इसमें हम क्या डालेंगे, ये जो टैबलेट है हमारी, तो इसमें हम तोड़ के मतलब खोल के दो टैबलेट डाल देंगे। अगर आपके पास ज़्यादा चावल है तो आप उसमें तीन चार डाल सकते हो टैबलेट्स। तो इनको हम क्या करेंगे, पहले तो ऐसे खोल लेते हैं। तो ये देखिए एक हो गई है और एक और मैं आपको इसमें दिखा रही हूँ सिर्फ। अगर आपके पास इतना चावल में मतलब डालना है आपको तो इधर एक ही टैबलेट्स में आपका काम हो जाएगा। तो आप इसको माइंड मत करना, क्योंकि इधर जो चावल है हमारा ये घर का चावल है, तो थोड़ा सा इनमें मतलब वो कंकर वगैरह जो रहता है ना वो रहता है, तो जब हम बनाते हैं तो थोड़ा सा बीन लेते हैं उसको, मतलब निकाल लेते हैं। तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, जो मार्केट अगर रहता है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा इल्लियाँ वगैरह बाद में हो जाती हैं। पहले तो बहुत ही अच्छे चावल रहते हैं, बट उनको अगर ध्यान नहीं दो तो बहुत जल्दी कीड़े वगैरह पड़ जाते हैं। तो अगर आप ये टैबलेट ऐसे डाल के रख दोगे ना तो क्या होगा कि आपके कीड़े इनमें बिल्कुल भी इल्लियाँ नहीं आएंगी, और जो भी हैं उस चावल में तो वो सारी मतलब भाग जाएंगी, या तो फिर वो सारे मतलब दवाई के उससे मतलब जो टैबलेट है उसकी स्मेल से मर जाएंगे। तो उससे आप ये मतलब जो टिप है ना ये ज़रूर आप यूज करना, बहुत ही मैं खुद घर में यूज करती हूँ, तो इसलिए मैं सोची कि आप लोगों के साथ शेयर करूँ मैं। तो आप ऐसे ना ज़रूर करना, और मेरे और भी वीडियो आप देख सकते हो, उसमें किचन टिप्स बहुत सारे मैं बता रही हूँ और भी बताने वाली हूँ। तो बहुत ही ईजी ईजी मैं टिप्स बताती हूँ, कोई ताम झाम वगैरह नहीं रहता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे और यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना, शेयर को शेयर ज़रूर करना। Okay friends, bye, take care.